नमस्कार, मेरा नाम Pawan Kakoria और आप देख रहे हैं थिंक ऑफ Kakoria. मैं एजुकेशन, मोटिवेशनल और नॉलेज के लिए वीडियो लेके आता रहता हूँ। आज एक बहुत सेंसिटिव मुद्दे पे वीडियो लेके आया हूँ। हर कोई बोलता है कि हमें किसी भी कंट्री में जाके रहना ही तो है, हमें उस कंट्री के बारे में ज़्यादा जानने से क्या फ़र्क पड़ता है, कोई भी कंट्री हो, उस इंडिया से अच्छे पैसे होने चाहिए, बस इतना सोचते हैं। ये नहीं सोचते यार आपकी नस्लें चेंज हो जानी है वहाँ जाके, यार वहाँ के जो लोग रह रहे हैं एक दिन आपकी आने वाली नस्लें भी वैसे ही रहेंगी, वैसे ही सब कुछ। क्या आप ये महसूस कर रहे हैं ना? सोचो भाई, आप यार ऐसी कंट्री में जाओगे जो आपको उसका कल्चर ही पसंद नहीं है, वहाँ का कुछ पसंद ही नहीं है, तो आप क्यों जा रहे हो? सोचो, समझो और फिर डिसीजन लो कि मेरे लिए कौन सी कंट्री अच्छी है, कौन सी कंट्री बनी है, कौन सी कंट्री नहीं बनी। सिर्फ पैसा मत देखो। अगर आप एजुकेशन पर्पज से जा रहे हो तो जाके पढ़ के आ जाओ, छुट्टी कोई दिक्कत नहीं है। इंडिया वापसी आके रहना है, आपने रहना, आपके बच्चों ने रहना, आगे का भविष्य वहाँ रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। यारे प्यारे रिश्तेदार सब वहाँ हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर कोई ऐसी कंट्री में जा रहे हो जिसके लिए आपको सोचना पड़ रहा है कि यार वहाँ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, तो बहुत ज़रूरी है ये आपके लिए, बहुत अच्छा भी है, सोचना बहुत ज़रूरी है। मेरा मानना तो यह है कि आप पांच चीज़ें ज़रूर देखें। क्या पांच चीज़ें? उस कंट्री की एजुकेशन, कि उसकी एजुकेशन कितनी अच्छी है और आपके लिए वो ठीक है या नहीं है। दूसरा गवर्नमेंट, कि वहां की गवर्नमेंट आपको पीआर देती है या नहीं, सिटीजनशिप देती है या नहीं, और इको फ्रेंडली है या नहीं वहां की गवर्नमेंट जाने वाले लोगों के लिए। तीसरा वहां का कल्चर, क्योंकि आपको जाने के बाद वहां का कल्चर अडॉप्ट करना पड़ेगा। यह मत समझना कि मजबूरी है, नहीं भाई, आपको उस कल्चर में ढलना ही पड़ेगा। जब आप रहेंगे, आपके बच्चे रहेंगे, तो ऑब्वियसली आप उस कल्चर के वहाँ के त्यौहार मनाएंगे, वहाँ के हिसाब से आप रहेंगे, उठेंगे बैठेंगे, वहाँ के लोग कैसे जी रहे हैं वैसे ही आपको जीना पड़ेगा। फोर्थ है वहाँ का पर्यावरण, कि भाई वहाँ का मौसम कैसा है। भाई मौसम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा जो शरीर है ना वो किस पर्यावरण में, किस टेम्परेचर में रहना पसंद कर रहा है, कैसा हमारे लिए ठीक है। फिर विंटर या रेनी सीजन या समर सीजन, आपको कौन सा पसंद है, या नॉर्मल टेम्परेचर, ना रेनी हो ना समर हो और ना ही विंटर हो, तो ऐसा मौसम आपको पसंद है, उस हिसाब से आप कंट्री चूज करिए। बिल्कुल ऐसी कंट्रियां हैं जिसमें समान मौसम रहता है, ऐसी भी कंट्री है जिनमें सर्दी ज़्यादा पड़ती है, ऐसी भी कंट्री है जिनमें गर्मी ज़्यादा पड़ती है। तो आप सोचो समझो, उसके बाद डिसीजन लो। और सबसे ज़रूरी और लास्ट जो पांचवा है, फिफ्थ है, वो है वहाँ के लोग, कि वहाँ के लोग आने वाले दूसरी कंट्री के लोगों को बुरा फील तो नहीं कराते, उनके साथ दुर्व्यवहार तो नहीं करते, मतलब इको फ्रेंडली है या नहीं वहाँ के लोग। आप ऐसी कंट्री में चले जाएं जहाँ के लोग आपको पसंद ही ना करते हो, वो ऐसे देखते हो पता नहीं जैसे कौन आ गया हो, आतंकवादी आ गया हो, तो फिर वहां आप जाके कैसे घुल मिल सकते हैं, कैसे रह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी है भाई। जब तक आप इन चीज़ों के बारे में नहीं सोचेंगे तब तक मुझे नहीं लगता किसी कंट्री में जाना ज़रूरी है और जाके ऐसे बसना, फिर आप बाद में पछताएं यार ये क्या हो गया, हमें तो सोचा ही नहीं, ये लोग तो ऐसे खाते पीते हैं, ये लोग ऐसे रहते हैं, यहाँ तो बुढ़ापे तक कमाना पड़ता है और गवर्नमेंट टाइम पे पीआर देती है या नहीं, सब चीज़ें आपको सोच के उस कंट्री में उसके बाद जाना है। बहुत कंट्री है जहाँ पीआर नहीं मिलती, जब तक जॉब ऑफर मिलते रहते हैं आप रह सकते हैं, जॉब ऑफर ख़त्म आपको वापसी इंडिया आना। तो आप सोच समझ के ही किसी कंट्री में जाने का डिसाइड करें। बस इतना ही कहना है। जय हिंद, जय भारत।